किसान भाई यो आज की अपनी वीडियो है सुराज के 733 F-E ट्रैक्टर की यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बार मैं आपको ट्रैक्टर दखाऊंग पहले यह कैसा ट्रैक्टर है तो कौन किसान भाई के पास में है यह ट्रैक्टर कमेंट करके ज़रूर बताना और कैसा है यह तो यह आप एक नजर पहले ट्रैक्टर की देखने है और उसके बाद में मैं आपको दखाता हूँ तो सोराज का 733 FW जो ट्रैक्टर है आपका आता है 35 HV में इसकी CC की बात की जाये तो यह 292 CC cubic capacity के साथ में यह ट्रैक्टर आपको आता है मिल जाता है और इसमें यह तीन सिलंडर में यह ट्रैक्टर आता है आप देख सकते हैं यह पे तीन सिलंडर और बॉसके लाइन खे पम Ground और ड्वन इसमें अब चो अबढ़ एक्लिटर को मिल जाता है असकी वा बात की जाए एर किलीनर के बारिकर में तो preparedness इसमें डील कीज़िटी आपको मिल जाथी है टेंक की तो इसमें 40-45 के करेद आपका डिल सकता है आठ वोरवड इसके gear की बाद की जाए तो इसमें 8 आपको forward 8 आगे को 2 इसमें पीछे के high low मिला कर तो इसमें फुल मिला कर 10 गेर वाला यह track का है यहाँ पर company transport log देती है आप अबना dealer वगेरा यह जगा नस्चित कर दें और इसको यह भी कर दें तो रास्ते में जाते हुए यह आपका नीचे हो जाता है position control and draft control तो यह नीचे नहीं गिरता है यदि आपका यह log होगा तो इसमें बहुत सब्दा है driver seat आपको मिल जाती इसमें adjustable और इसकी मुख्य बाद जो है इसमें आपको steering में ही आपको horn इसमें मिल जाता है इसमें आपको चार मीटर मिल जाते है speedometer temperature meter fuel meter and battery meter और यह parking light and indicator वगर आप देख सकते हैं यह आपर और इसके बारे में आपको बिताओं तो इसमें आपको single आपको clutch मिल जाती है जो कि कम force लगाने कर भी बहुत ज्यादा अच्छा तरीके से काम करती है इसमें आपको PTO gear मिल जाता है जो कि 540 rpm पर काम करता है और यह देखने को आपको two wheel drive जो tractor है आपको देखने को मिल जाता है इसमें SFC की बात यादी की जाए तो इसमें आपको SFC 222 मिल जाती है और PTO power की बात की जाती है तो इसमें 20.6 PTO power मिल जाती है इसमें आपके लिए इसका जो एक्सल की बात की या अगले एक्सल की तो इसमें आपको यह सीधा एक्सल मिल जाता है जो कि बहुत ही जवनस तरीके से खाम करता है यह इसमें आपको बैटरी बॉक्स भी साइड में देती है कंपनी जिससे आपके ट्रेक्टर का आगे रखने पर ट्रेक्टर का कलर भी करना हो इसकी जो HP की बात की जाए तो इसमें आपको 30 HP PTO मिल जाती है जो की 26 पॉंट कुछ किलोवाट में आती है वो 30 HP में आती है लेकर इसकी जो CC की बात की जाए तो 2592 इसमें CC आपको मिल जाती है 3572 में 3500 का ट्रेक्टर बहुत ही जवरतस तरीके से काम करता है। इसमें आपको तेल में डूपी हुई इसके जो ब्रेक हैं आपको मिल जादे हैं। और यहाँ पे आप ग्रीशिंग करने के लिए कलेश में ग्रीस पॉइंट देती है। इसमें बात की जाए डिस्ट्रिब्यूटर की तो आपको इसमें सिंगल डिस्ट्रिब्यूटर के साथ में ये ट्रैक्टर मिल जाता है यहां पे आप ब्रेक देख सकते हैं, यह ओल ब्रेक की पहचान है यहां से, आपका ओल आता है, यहां से होकर इसी के अंदर चला जाता है, तो इसमें यह पाई भी देख रहे हैं आप यहां पे, तो इसमें यह ओल ब्रेक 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 के साथ में, इसमें आपको इस्टेबल साइट देख सकते हैं जब रते से में बलफ लगा हूँ यह देख सकते हैं आप कितना हैं भी बलफ इसमें दिया है जिससे आपका रात का जो काम है आसानी से हो सके किसान का इसमें आपको बैटरी साइड में है और उसके बाद में ये सीड बगएरा देख सकते हैं आप तो सीड के पास में बोटल स्टेंड है बोटल रखने के लिए तो बहुत सारी सबधा जो कंपनी देती है इसमें बाद की जाए इसके टायरों की तो इसमें 12,4,8 इसके आपको पिछले टायर और अगले टायर 6,6 लागे आपको अबनी टायर इसमें मिल जाते है तो 733 एफी ट्रैक्टर आपको कैसा लगा कमेंट करके जुरूर बताएं वी इस तरीके से ट्रैक्टर यहां पर नजर आता है आपके लिए